अस्सलाम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो होने वाली है बहुत ही मजे की, क्योंकि आज मैं अपने किचन का काउंटर टॉप जो है उसको ऑर्गेनाइज करने वाली हूँ और वो भी घर की ही चीजों से और फ्री कास्ट में, जिसको आपको कोई खर्च करने की जरूरत नहीं है। हल्का फुल्का हम घर में सेटिंग चेंज कर लें या कुछ थोड़ा सा डिफरेंट कर दें तो थोड़ी अच्छी फीलिंग्स भी आती हैं और लुक भी बहुत अच्छा लगता है। तो बस जी आज मैं भी अपने किचन का लुक जो है वो चेंज करने वाली हूँ और आप लोगों ने जी रहना है साथ साथ। सबसे पहले तो मैंने सारी चीजें जो है यहाँ से ये हटानी है, उसके बाद जी मैं इसको करूंगी अच्छे से क्लीन। अच्छा, जब भी मैं थोड़ी भी सेटिंग चेंज करने लगती हूँ तो फर्स्ट एंड फॉल तो वही आता है कि क्लीनिंग। तो यहाँ पर जो पहले वॉल हुक लगे थे मैंने उनको उतारा, जिनको उतारने में ना बहुत मेहनत लगी और आगे से छुरी की जो नोक थी ना वो भी टूट गई थी। अच्छा जी, यहाँ पर मैंने एक ले ली है तार, एक ले लिया है स्पंज और एक ले लिया है मैंने स्प्रे, घर का ही बना हुआ। और बस जी इसको मैंने पूरी वॉल पे मार दिया है और उसके बाद कुछ निशान इसके ऊपर पक्के लगे हुए थे जहां पर वॉल हुक थे, तो उनको मैं तार और स्पंज की मदद से साफ कर लूंगी ताकि अच्छे से ये जो है ना साफ हो जाए। अच्छा, ये जो येलो येलो नजर आ रहे हैं ये ना कैबिनेट के ऊपर का है हिस्सा, इसमें इतना येलो सा मतलब कोई कलर आया हुआ है या कुछ है, इसको मैंने इतना घिसा इतना घिसा जब शिफ्ट हुए थे तब भी नहीं उतरा। आज फिर मैंने कोशिश की ये नहीं उतरा। तो यहाँ पर क्लीनिंग जो है वो डन हो गई थी और यहाँ पर ना कुछ मैं करने लगी थी DIY। अच्छा, मेरे पास कांच की बोतलें हो ना, कलरफुल हो, वाइट हो, जो भी हो, मैं उनको नहीं फेंकती क्योंकि ये ना अक्सर काम आ जाती हैं। तो मैंने भी ये कुछ कांच की बोतलें रखी हुई थी, उसकी ऑलिव ऑयल वाली थी, कुछ और थी, तो बस इनका जो है आज मैं बड़ा ही अच्छे से यूज करने वाली हूँ। अच्छा, ये मेरे पास ये छोटी बारीक वाली नेट है, इसके अंदर जो अदरक और प्याज लेके आते हैं ना वो होता है, तो इसको भी मैंने नहीं फेंका था क्योंकि मैंने इसी चीज के लिए इनको रखा था और आज मैं इनका बहुत ही अच्छे से यूज करने वाली हूँ। और आज की वीडियो से ना आप लोगों को बहुत ही अच्छी मोटिवेशन मिलने वाली है। तो यहाँ पर ये जो नेट थी ना इनको मैंने एक एक ही बोतल पे चढ़ा दिया है ताकि इनकी लुक जो है ना वो थोड़ी सी अच्छी हो जाए। और इनका जो कलर है ना वो मुझे इतना कुछ पसंद नहीं था ना, मतलब अजीब सा डल डल सा था, तो मैंने इसके ऊपर ये व्हाइट वाली नेट लगा दी है। उसके बाद ये मेरे पास रिबन पड़ी है तो दोनों के ऊपर जी मैं लगा दूंगी ये वाली रिबन। और उसके बाद जो है ना ये मेरे पास एक फ्लावर था, वाज इसका जो है वो टूट गया था, तो इसमें ज्यादा जो है ना वो ग्रीन ग्रीन था, तो फिर इसको मैंने सारे को तोड़ के ना एक एक इसकी जो है वो टहनी निकाल ली थी।
इसको जो है ना मैं सबको इन बोतलों के अंदर लगा दूंगी और ये बोतलें मैं यूज करने वाली हूँ किचन में। और ये बड़े ही अच्छे से जो है ना वो फ्लावर DIY बन के तैयार हो गए थे और रियली देखने में ये इतने प्यारे और इतने क्यूट क्यूट से लग रहे थे, ग्रीन ग्रीन, और बहुत ही अच्छा देख के ना इनको फीलिंग्स आ रही थी। तो ये हो गया था यहाँ पर डन। और यहाँ पर मैंने लिए हैं ये वॉल हुक। अच्छा ये ना बहुत ही अच्छे यूज में आते हैं, इनको तो आप अपने घर में जरूर रखा करें। मेरे पास तो ये एक्स्ट्रा जरूर पड़े होते हैं। मैंने अच्छा किचन का जो है ना काउंटर टॉप को ऑर्गेनाइज करने के लिए सिर्फ ये एक जो है ना हुक लिए थे और जो है ना बाकी जो घर की चीजें हैं ना वही मैं यूज करने वाली हूँ। अच्छा इन वॉल हुक का बहुत ही अच्छे से हम यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारे अपने जो स्पून है ना वो हैंग करूंगी। अच्छा मुझे ना किचन में स्पून जो हैंग किए हुए हैं ना वो बहुत ही अच्छे लगते हैं, उससे जो है ना थोड़ी फीलिंग्स भी अच्छी आती हैं और सामने होते हैं आप उठा के सिंपल यूज भी कर लेते हैं और हैंग किए हुए ना ये अच्छे भी लगते हैं। तो बस यहाँ पर मैंने सारे स्पून हैंग कर दिए थे, साथ ही साथ जो है वो माइक्रोवेव को भी मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया था। अच्छा वैसे तो हमें किचन साफ ही लगता है, जब मैंने अपना माइक्रोवेव हटाया तो उसके नीचे से पता नहीं कितना ज्यादा कचरा निकला था। अच्छा यहाँ पर मैंने एक व्हाइट कलर का ये स्पाइसेस बॉक्स ले लिया और इसके अंदर जो है ना मैं सारे ड्राई फ्रूट, शुगर, पत्ती, कॉफी और इन सब के जो जार है ना वो रखने लगी हूँ। अच्छा ये मैंने सारे एक ही जैसे जार ले लिए हैं कॉफी के, जो आते हैं खाली होते जाते हैं तो मैं उनको वॉश करके साफ करके रखती हूँ जाती, तो बस इनका जो है ना आज मैं बहुत ही अच्छे से यूज करने वाली हूँ। तो सबके अंदर मैंने ड्राई फ्रूट डाल दिया है, एक के अंदर मैंने पत्ती डाली है, एक के अंदर, अ, शुगर डाल दी है और इनको मैं रखने लगी हूँ माइक्रोवेव के ऊपर बिल्कुल सामने। ये वो चीजें हैं जो दिन में बार बार यूज होती हैं, क्योंकि बच्चों को बार बार ड्राई फ्रूट भी देना होता है उठा के, शुगर भी बार बार दूध के लिए बच्चों के यूज होती है, कॉफी हो गया, चाय की पत्ती हो गई, तो ये सारे जो है ना, आ, जार मैंने एक ही जगह पे रख दिए हैं और बड़े ही अच्छे लग रहे थे। और इसके ऊपर मैंने एक जो है छोटा सा क्यूट सा ट्रे रख दिया है, उसके अंदर मैंने रख दिया है एक कप और एक गिलास और साथ में रखा है पानी वाला जग। और टिश्यू बॉक्स जो है ना, टिश्यू तो बहुत ही ज्यादा यूज होते हैं हमारे घर में, तो बस यहाँ पर मैंने टिश्यू को जो है ना कर दिया है हैंग। अच्छा ये वाला वॉल हुक मुझे उतारना था, उतर नहीं रहा था, तो फिर मैंने सोचा कि मैं यहाँ पर टिश्यू बॉक्स को जो है वो हैंग कर दूंगी, तो अच्छे से मेरे टिश्यू भी ऊपर आ गए थे। तो यहाँ पर मैंने जो प्लांट्स वगैरह थे वो रख दिए हैं और कुछ, आ, मनी प्लांट था मेरे पास वो भी मैंने रख दिया है। और अब आती है जी ये वाली साइड, तो बस इसकी भी थोड़ा हम कुछ कर लेते हैं। अच्छा ये स्टैंड ना मैंने काफी ही टाइम पहले मंगाया है अमेज़न से और अभी तक ना मेरे, आ, किचन में इसकी जगह ही नहीं बन रही थी। ये तीन शेल्फ वाला था और जब मैंने इसको माइक्रोवेव के ऊपर रखा तो वहां पर इसकी कुछ सेटिंग अच्छी नहीं हो रही थी, फिर मैंने इसको उठा लिया था और आज जो है ना मैं इसको यूज कर रही हूँ यहाँ पर इस कोने में। तो अब देखते हैं कि यहाँ पर भी मैं इसकी सेटिंग करने में लगी हुई हूँ और अब यहाँ पर जो है ना फिर भी मुझे बेहतर लग रहा था कि नीचे बर्तन वगैरह भी मैं वॉश करके रख लूंगी और ऊपर भी जो है ना जब ज्यादा बर्तन हो ना तो जगह नहीं होती तो वो मैं रख लिया करूंगी। तो बस इसकी जो है ना वहां पर बिल्कुल अच्छे से सेटिंग हो गई थी। उसके बाद जी यहाँ पर फिर मैं रख के देख रही थी एप्पल और अभी बस ये है ना कि बंदा सोचता रहता है कि कौन सी चीज़ कहाँ पर अच्छी लग रही है। तो ये जो सेटिंग होती है ना किचन की, ये तो डेली ही चेंज होती रहती है। अच्छा जी, फिर यहाँ पर भी मैं वॉल हुक लगा रही हूँ। अच्छा जैसे कि बच्चों का बैग है ना, डायपर बैग, इनको भी, इसको भी मैंने किचन में ही हैंग किया हुआ है। जब भी मुझे जरूरत पड़ती है यहीं से मैं उठाती हूँ, फिर इसको वापस से यहीं पर हैंग कर देती हूँ। तो बस यहाँ पर मैंने एक पैन और एक किचन टॉवल जो है वो हैंग कर दिया है। और उसके बाद है जी ये मेरा क्यूट सा स्टैंड, जिसकी ना कहीं पर सेटिंग ही नहीं हो रही है, ना रूम में ना ड्रेसिंग पर। और फिर मैं इसको ले आई थी किचन में, और किचन में भी मैं इसकी देख रही थी कि मैं इसको कहाँ पर रखूं, लेकिन नीचे इसकी कहीं भी सेटिंग नहीं बन रही थी। तो फिर मैंने सोचा कि इसको मैं सिंक के ऊपर लगा देती हूँ, यहाँ पर वैसे भी इसकी बहुत जरूरत होगी। तो बस यहाँ पर ये बड़ा ही अच्छे से फिक्स हो गया था, इसको मैंने लगा दिया था। अच्छा, मेरी कोशिश होती है किचन में, घर में, रूम में जितनी भी ज्यादा चीजें हैंग करने वाली होती है ना, मैं उनको वॉल पे हैंग कर दूं। इससे ये होता है कि आपकी स्पेस भी ज्यादा नहीं लेती हैं ये चीजें, और आपको स्पेशली जब क्लीनिंग करने लगते हैं ना उस टाइम फिर ज्यादा प्रॉब्लम भी नहीं होती है, आराम से आप क्लीनिंग कर लेते हैं। तो सेम यही चीज है, मैं किचन में भी कोशिश करती हूँ कि जो चीजें हैंग करने वाली है ना उनको मैं हैंग करके रखूं, और नीचे जितनी भी कम से कम चीजें होती हैं मैं वही रखूं जो जरूरत की होती हैं, ताकि जब आप सफाई करें, खाना बनाएं तो फिर ज्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो सारी चीजें यहाँ पर डन हो गई थी। और उसके बाद आ गई थी बात ही ऑयल वाली ट्रे की। तो ऑयल वाला जो ट्रे है ना मेरे पास छोटा सा था और ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने कहा जी चले कुछ DIY करते हैं और अच्छा सा जो है ना इसका ट्रे बनाते हैं। बात ये हुई कि सारी चीजें मैं जो भी यहाँ पर चेंज कर रही थी ना किचन में, वो सारी मेरे पास वाइट ही कलर में आती जा रही थी, और ये मेरे पास शीट पड़ी थी तो ये भी वाइट कलर में थी। तो मैंने कहा जी चले अभी इसी के साथ काम चलाते हैं, और फिर जो है ना कुछ दिन तक मैं ब्राउन कलर की शीट ऑर्डर करूंगी या फिर ऑयल बास्केट ले आऊंगी, वो भी ब्राउन कलर की, क्योंकि सारी चीजें ना वाइट वाइट ही हो गई थी, लेकिन अच्छी लग रही थी। और यहाँ पर जी मैंने बना लिया था ऑयल वाला ट्रे, और ये भी बड़ा अच्छा लग रहा था, लेकिन इसको बनाने में ना मुझे बहुत ही टाइम लग गया था, क्योंकि इसको मुझे लग रहा था बहुत इजी है, मैं इसके ऊपर शीट लगा के तो इसको उसी तरह से जैसे था ना वैसे इसको ग्लू से फिक्स कर दूं, लेकिन फिक्स ये मुझसे बहुत ही मुश्किल से जाके हुआ था। शुक्र है कि मेरे पास एक और पड़ा था, मैंने उसी को देख के कि उसकी किस तरह से फिक्सिंग की हुई है, फिर मैंने इसको फिक्स कर दिया था, और ये बहुत ही अच्छा सा ना ऑयल ट्रे बन के हो गया था रेडी। इसमें बाकी भी स्पेस थी, मैं इसमें और चीजें भी आराम से रख सकती थी। तो मैंने यहाँ पर जी ये एक ड्राई फ्रूट है इसके अंदर वो रख दिया है, और इसके अंदर मैं रखती है एक अपनी फेवरेट रेड कलर की कैंडल। जब भी आप किचन में बर्तन वॉश करने आए या क्लीनिंग करने आए ना, उस टाइम रात के टाइम बस इसको आप जला लें, और फिर बड़ी ही अच्छी अच्छी फीलिंग्स भी आती हैं और आपका जो काम है ना वो भी हो जाता है। और सबसे बुरा जो मुझे लगता है ना किचन में, ये ऊपर गैस का पाइप, तो वहां पर भी मैंने एक बेल लगा दिया, तो वो बहुत ही अच्छी लग रही थी। उसके बाद फिर मेरा ये वाला नीचे वाला कॉर्नर आ जाता है। यहाँ पर होती हैं ये पानी वाली बोतल्स और बच्चे हर वक्त इनको उठा के पूरे घर में घूमते हैं। और यहाँ पर ना मुझे रखना था कोई स्टूल या इस तरह से चीज कि यहाँ पर जो है ना वो थोड़ी सी अच्छी सी लुक आए। तो बस ये वाला जो साइड टेबल है ना, इसको बच्चों ने इतना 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 खोल खोल के ना आगे से जो इसका हैंडल था ना वो भी तोड़ दिया है और इसको भी ना पूरे घर में ये लोग घुमाते हैं। तो मैंने कहा जी चलो इसको मैं रख देती हूँ किचन में, एक तो मुझे थोड़ी सी स्पेस मिल जाएगी और किचन की जो लुक है ना वो भी थोड़ा सा अच्छी हो जाएगी। तो इसके ऊपर ये वाला जो मैं कपड़ा डाल रही थी तो ये मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लग रहा था। तो फिर मैंने यहाँ पर ये पुराना मेरे पास व्हाइट टॉवल था तो मैंने ये डाल दिया है। अब टॉवल भी मेरे पास व्हाइट ही था, लेकिन कोई बात नहीं, काम चल गया। ये है जी किचन की ओवरऑल लुक और ये वाला कॉर्नर भी किचन का बहुत ही अच्छा लग रहा था। इसके नीचे मैंने रख दिए थे पतीले ताकि मैं आराम से यहाँ से उठाऊं और यूज कर लूं। और ये है मेरे किचन की ओवरऑल लुक जो कि माशाल्लाह से बहुत ही प्यारी लग रही थी और बहुत ही अच्छे से जो है ना वो किचन का काउंटर टॉप मैंने ऑर्गेनाइज कर लिया था, जिसमें मुझे कुछ भी पैसे खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ी। मैंने सिर्फ जो है ना इसके लिए वॉल हुक लिए थे और उसके अलावा जो है ना मैंने कोई पैसे खर्च नहीं करे। बस जो भी घर की चीजें थी उसी से थोड़ा सा इनकी सेटिंग चेंज कर दी हो तो माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है मेरा किचन जो है ना वो रेडी हो गया था। और जब भी हम थोड़ी सी भी घर की सेटिंग चेंज कर लेना तो यकीन माने बहुत ही अच्छी फीलिंग्स आती हैं। और मुझे भी ना देखकर बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि किचन बहुत ही प्यारा लग रहा था मेरा। आज का व्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। होपफुली कि आज की वीडियो से आप लोगों को बहुत ही ज्यादा मोटिवेशन मिली होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।